उत्तरकाशी जिले में सीडियो और जिला पंचायत अध्यक्ष के बीच विवात थमने का नाम नहीं ले रहा है यहां जसोदा राणा ने सीडियो पर गंभीर आरोप लगाते हुए एक आडियो क्लिप जारी किया है जिसमें जिला पंचायत सदस्य दिपक बिजडलमान जिला जिला पंचायत अध्यक्ष जसोदा राणा से सीडियो का जिक्र कर जिला योजना की धनरासी जारी करने के लिए कमीशन की बात कर रहे हैं वहीं जिला पंचायत अध्यक्ष ने सीडियो पर करोडों के घोटाले का आरोप लगाते हुए जाच की मांग की है वही पंचायत अध्यक्ष ने प्रशासन को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर 15 दिन तक भ्रश्ट अधिकारी का ट्रांसफर नहीं हुआ और घोटालों की जाच नहीं हुई तो जिले के विभिन स्थानों पर धर्ना प्रदर्शन किया जाएगा पंजाब के स्थी टीवी के लिए उतरकाशी से आशिश मिश्रा की रिपोर्ट